परिचय मनुष्य, जन्तू और पादप जीवित रहने के लिए ओक्सीजन पर निर्भर होते हैं. कुछ जन्तूओं की श्वसन तकनीक मनुष्यों के ही समान होती है, कुछ में श्वसन प्रक्रिया पूरी तरह भिन होती है, पादपों की श्वसन प्रणाली भी पूरी तरह अलग होती है इस पाठ में हम जन्तूओं और पादपों के श्वसन के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे मनुष्यों ही की तरह कीटों को भी जीवित रहने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत होती है मनुष्यों ही की तरह वे अपशिष्ट के रूप में कार्बन डायोकसाइड को उत्पन्न करते है लेकिन मनुष्य के विपरीत, तिड्डा, घरेलू मक्षी, तिलचटे इत्यादी कीटों में फेफड़े नहीं होते कीटों में जिस प्रक्रिया से गैसों का विनिमय होता है उसे विसरन कहते है कीटों में श्वसंतंत्र कीटों के शरीर में वायू उनके शरीर में पाये जाने वाले छिद्रों के द्वारा प्रवेश करती है इन्हें श्वासरंध्र कहते हैं श्वासरंध्र कीट के संपूर्ण शरीर में फैले हुए वायू नलियों के संजाल में खुलता है इन नलियों को श्वास नाल कहते हैं और ये गैसों का विनिमय सुलब करती हैं. कोशिकाओं तक ऑक्सिजन श्वास नाल तंतर के माध्यम से पहुचती है और कोशिका से श्वास नाल तंतर के माध्यम से कारबन डायोकसाइड से लेकर श्वास रंध्रों से कीट के शरीर से बा आनि त्वचा से श्वसन करते हैं। वे वायू और मृदा से ऑक्सिजन ग्रहन करते हैं। जब ऑक्सिजन उनकी आर्द्र त्वचा के संपर्क में आती है, तो यह विभक्त हो जाती है। यह चोटी-चोटी रक्त वाहिनियों के माध्यम से ग्रहन होती है और पूरे शरीर में संचारण करती है। यही रक्त वाहिकाएं कार्बन डायोकसाइड को त्वचा से बाहर निकालने के लिए लिए जाती हैं। ऑक्सिजन के प्रभावी ग्रहन के लिए केंचुए अपने शरीर को आर्द्र रखते हैं। मेंधक में श्वसन मेंधक में मनुश्यों के समान ही फेपड़े होते हैं। वे अपने फेपड़े का प्रयोग श्वसन के लिए करते हैं। लेकिन उनके फेपड़े ज्यादा विकसित नहीं होते। इसलिए वो दो प्रकार के श्वसन का प्रयोग करते हैं। एक मुखश्वसन और दूसरा त्वचिय श्वसन में ऑक्सिजन ग्रहन की जाती है और इनके मुख में स्थित रक्त वाहिनियों के माध्यम से कार्बन डायोकसाइड बाहर निकल जाती है। इस प्रक्रम के दौरान फेपडे का रास्ता बंद रहता है। त्वचिय श्वसन में ऑक्सिजन त्वचा पर्स्थित रक्त वाहिनियों के माध्यम से अवशोशित की जाती है। यह श्वसन तभी प्रभावी होता है जब त्वचा आर्द्र हो। इस श्वसन तकनीक का प्रयोग मेंधक जल और थल दोनों जगह करते हैं। मचलियों में श्वसन क्योंकि मचली एक जलीय जीव है, इसका श्वसन तंत्र थलीय जन्तुओं से भिन्न होता है। मचली के पास गल फढ यानि गिल होते हैं, जो इसे जल में श्वसन करने में सहायक होते हैं। अतह मचली को श्वास लेने के लिए जल की सतह पर आने की कोई बाधहता नहीं होती। वे ओक्सिजन युक्त जल को अपने मुप मे लेती हैं और उसे गलपढ के पास भेज देती हैं। गलपढ में रक्त वाहिनिया स्थित होती हैं, जो ऑक्सिजन को ग्रहन कर लेती हैं और कार्बन डायोकसाइड को जल में त्याग देती हैं. ऑक्सिजन विहीन जल फिर गलपढ के माध्यम से शरीर से निकाल दिया जाता है. पादप और श्वसन सारांज आईए, हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं. कीटों में वायू उनके शरीर के किनारों पर स्थित, श्वास रंध्रों के माध्यम से प्रवेश करती हैं. केचवा अपनी त्वचा के माध्यम से गैसों का विनिमाय करता है. मेंधक के पास मनुष्यों के समान श्वसन के लिए एक जोड़े फेपड़े होते हैं. उनकी त्वचा आर्द्र और शलेश्मिय होती है. वे अपनी त्वचा से भी श्वसन कर सकते हैं. वे अपने मुख स जिसे भी श्वसन करते हैं. मचलियों के पास श्वसन के लिए विशेश अंग होता है, जिसे गलफ़ड यानि गिल कहते हैं. पादपों में श्वसन के दो रूप होते हैं. एक रूप में ऑक्सिजन ग्रहन की जाती है और कार्बन डायोकसाइड निर्मुक्त की जाती है. दू